हेलो दोस्तों, welcome back to the EduVerse news analysis. Today is 1st November 2022 and we are going to discuss the Hindu news analysis. The first article which we are going to discuss is related to bridge collapse, toll rises to 140, clock company under scanner. देखेंगे आज हम इंपॉर्टेंट न्यूज एनालिसिस को। इसके पहले एक छोटी सी न्यूज आप लोगों के लिए, अगर आप pdf चाहते हैं इस लेक्चर की तो आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक में क्लिक करके टेलीग्राम में ज्वाइन हो सकते हैं। साथ में ही अगर आप वहां से नहीं हो पा रहे हैं ज्वाइन तो आप टेलीग्राम में जाके eduverse underscore news underscore analysis type करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन विदाउट एनी डिले। देखिए ये एक छोटी सी न्यूज़ है जो कल हम लोगों ने डिस्कस भी की थी, bridge collapse tolls rises to 140, clock company under scanner. यहाँ पे 9 लोगों को अरेस्ट कर लिए, कर लिया गया है। ये जो ब्रिज, ब्रिज कोलैप्स हुआ था यहाँ पे 9 लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है और आगे की, अ, जो है चीज़ें चल रही हैं, इसकी प्रोसीडिंग वगैरह चल रही है। तो जैसे ही इसकी सारी चीज़ें निकल के आती हैं तब हम इसको एक ही दिन में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, क्या पॉइंट है, कौन से आईपीसी के सेक्शन लगे हैं इसके अंदर। जैसे आईपीसी का सेक्शन नंबर 304 लगा है, 308 लगा है, तो ये सारे सेक्शंस हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ओके, आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ हम नजर मारते हैं। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको आपको ध्यान रखना है। Supreme Court puts an end to two finger test on rape survivor. अब ये क्या होता है, two finger test क्या होता है, ये, ये पूरा कंटेक्स्ट को हम समझने की कोशिश करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। यहां पे आप देखेंगे two finger test क्या होता है, मैं सबसे पहले वो आपको बताता हूं, है ना। As per vaginal two finger test is explicitly intrusive physical examination. Two finger test क्या होता है मैं आपको समझाता हूं, सिंपल शब्दों में समझना है। जनरली ये रेप सर्वाइवर पहले ये टेस्ट हुआ करता था। अब वजाइना जो है, ये देखिए वजाइना है आपका, सॉरी ये वजाइना है। अब ये वजाइना के अंदर क्या होता है कि ये जो अलग-अलग पार्ट्स होते हैं, तो ये छोटी सी, ये जो आप देख रहे होंगे जो ब्लू कलर से मैं बना रहा हूं, आप ध्यान से देखिए ब्लू कलर से जो बना रहा हूं, इसे कहते हैं हाइमेन। इसे क्या कहते हैं, हाइमेन। तो ये बहुत ही पतली सी परत होती है, कह लीजिए स्किन होती है, वो क्या हो जाती है, वो, अ, टूट जाती है। अब वो जब टूटती है, वो ब्रेक होती है, तो उसकी वजह से ब्लड का लॉस होता है, ब्लड वगैरह जाता है। अब ये लोग क्या करते हैं, दो फिंगर डाल के वजाइना के अंदर दो फिंगर डालते हैं डॉक्टर, और उसके उससे टेस्ट करते हैं कि वुमेन जो है सेक्सुअली एक्टिव थी या नहीं थी, है ना। तो ये इस तरीके से जो है ये टेस्ट होता है। इस टेस्ट के ऊपर बैन कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ने।
क्योंकि ये क्या है, राइट टू प्राइवेसी का हनन है, पहला पॉइंट, ठीक है, किसी के सेल्फ रिस्पेक्ट का हनन है, पहला। दूसरा पॉइंट है ना, राइट टू लाइफ का एक तरीके से, अ, डायरेक्टली इनडायरेक्टली हनन हो रहा है, है ना। तो आप क्या कर रहे हो, आप किसी के right to life, right to privacy, right to life with dignity का हनन कर रहे हैं। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसका क्या कर दिया है, बैन कर दिया गया है। जनरली क्या होता था, जो कि सेक्सुअली एक्टिव वुमेन है उन, उनके ऊपर जो है ये टेस्ट करवाया जाता था और ये देखते थे कि क्या ये सच में सेक्सुअली एक्टिव है या नहीं है, क्या इसका रेप हुआ है या नहीं है, तो ये टेस्ट कंडक्ट होता था। ये आपको क्लियर हो गया होगा I think. चलिए आगे चलते हैं। इसमें देखेंगे कि आपको ये समझना है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों किया और ये क्यों जरूरी था। सुप्रीम कोर्ट ने पहले हम देखते हैं कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर मंडे को यहाँ पे बैन किया है two finger test, मतलब रिसेंटली ये जो है आया है। रेप केसेस से रिलेटेड जो भी ऐसा दिया, अ, हु-, अ, केसेस आएंगे उसके रिगार्डिंग इसको मना कर दिया गया है कि ये केस, ये जो है टेस्ट अब नहीं होगा। यहाँ पे जस्टिस कौन से, तो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जी थे, इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ है, 2013 में भी इसके रिगार्डिंग, अ, जो है, अ, क्वेश्चंस निकल के आए थे और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर, अ, जो है बैन लगाया था, लेकिन और बोला था कि ये चीज़ कंडक्ट करवाना इमोरल है, लेकिन फिर भी ये चीज़ होती रही। उसके रिगार्डिंग अभी सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही कड़ा सा फैसला लिया है, है ना। सो देखिए आपको यहाँ पर लिखा भी हुआ है, so, two thou-, in 2013 Supreme Court ban the two finger test on rape victims on the ground that it violates the right to privacy. The court had asked the government to provide better medical procedure to order to confirm sexual assault. Okay, so this point you have to be remembered. ऐसा नहीं है कि पहली बार India के अंदर ये चीज हो रही है, पहले भी, अ, United Nation Human Right UNHR, अ, जो कमीशन है, UNHRC, United, United Nation Human Right Commission, वहां पे भी, और United Nation Women, World Health Organization, उन सब ने इस, इसको two finger test को बैन करने की बात की है और इसे एलिमिनेट करने की बात की है। वायलेंस अगेंस्ट द वुमेन के तहत इसको two finger test को रखा जाता है। क्लियर हुआ? अभी ये ऐसा कहा जाता है कि ये जो है ऐसा पैट्रियार्की को दिखाता है, सेक्सुअलिटी को दिखाता है और ये शो करता है, ये सेक्सुअलिटी अब्यूज है, है ना, किसी के साथ एक तरीके से बहुत बड़ा अब्यूज का ये काम करता है। अब देखिए क्या होता है, जनरली सेक्सुअलिटी टेस्ट करने के लिए सारी चीजें टेस्ट की जाती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो पार्ट है हाइमेन ये सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअली एक्टिव होने की वजह से ही ब्रेक होगा। इसके ब्रेक होने के कई रीजंस हो सकते हैं, जैसे, जैसे कि अगर कोई लड़की जो है बहुत ज्यादा एक्सरसाइज कर रही है, है ना, और वो रनिंग कर रही है या फिर जिम्नास्टिक्स कर रही है, कुछ भी इस तरीके से कर रही है, साइकिलिंग कर रही है, है ना, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि, अ, कुछ पीरियड्स में कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं, उन सब की वजह से ये जो है ब्रेक हो सकता है, हाइमेन जो है ब्रेक हो सकता है। क्लियर हुआ आपको पॉइंट? ओके, है ना। तो ये जो है करना, करना सीधे सीधे प्रॉपर तरीके से इलीगल कर दिया गया है और ये अब गलत भी है। इसके रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने फर्दर ये, अ, डायरेक्शन दी है कि आपको हेल्थ मिनिस्ट्री को डायरेक्शन दी है, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री को, कि वो सर्वाइव, इंश्योर करें कि जो सर्वाइवर है ऑफ द सेक्सुअल असॉल्ट जिसके साथ हुआ है, rape and not subject to two finger test, उनके साथ two finger test ना हो। ये किसका काम है इंश्योर करना? यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री का। क्लियर हुआ आपको पॉइंट? ओके। फिर बेंच ने डायरेक्शन दिया कि यूनियन गवर्नमेंट को साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट को भी इंश्योर करने की कि जितनी भी गाइडलाइंस इसके तहत निकाली गई हैं वो सारी की सारी यहाँ पे इंप्लीमेंट हो। Department of health and family where, welfare के द्वारा इसको जो है, अ, आगे बढ़ाया जाए और सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ये गाइडलाइंस को सर्कुलेट किया जाए। किसके द्वारा? Department of health and family welfare. Clear हुआ? हेल्थ, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर ये आता है। फर्दर सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने ये डायरेक्शन दिया कि सिर्फ और सिर्फ, अ, ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, स्टेट ग-, अ, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में नहीं, बल्कि आप इसे कहाँ पे लेके आइए, जो हम स्टडी करते हैं, जो मेडिकल के स्टूडेंट्स स्टडी करते हैं, उनके, अ, करिकुलम्स एक्टिविटीज़ के अंदर भी इसको लेके आइए और वहाँ पे भी इन चीज़ों को सम-, समझाइए कि दिस इज इलीगल, ये ऐसा नहीं करना है। क्लियर हुआ पॉइंट? तो ये आपको आई थिंक, आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, है ना, प्रेजुडाइज से। और हमें कोशिश करना है कि इस तरीके से जो मनोधारणा रखने वाले लोग हैं और चीज़ें हैं, हमें अपने समाज से हटाना है, ये हमारी ही जिम्मेदारी है, है ना। तो ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और एडिटोरियल्स की ओर मूव करते हैं। देखिए आज हम बेसिकली दो एडिटोरियल्स डिस्कस करने वाले हैं डिटेल्स में। इससे पहले कि मैं एडिटोरियल्स डिस्कस करूं, मैं आपको एक सजेशन पूछना चाहता हूं आप लोगों से कि क्या हम कुछ चेंजेस लेके आने वाले हैं। जैसे कि मैं सोच रहा था कि हर एक दिन एक पर्सनालिटी को हम डिस्कस करते हैं, जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है उनके बारे में जानते हैं। हर दिन एक डे के बारे में जानते हैं कि इस दिन क्या हुआ था। एक छोटी सी मुश्किल से पाँच या सात मिनट लगेगा, जिसके तहत हम ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हम डिस्कस करेंगे। हम पीवाईक्यू हर दिन डिस्कस कर रहे हैं, तो आप कहेंगे तो हम, अ, पेपर वाइज, जैसे ईयर वाइज पीवाईक्यू डिस्कस करना भी स्टार्ट कर सकते हैं। अभी हम टॉपिक वाइज कर रहे हैं, जो भी टॉपिक न्यूज में रहता है उससे रिलेटेड हम पीवाईक्यू डिस्कस करते हैं। लेकिन आप लोग चाहेंगे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे तो हम जैसे 2020, 2021, 2022 एक तरफ से एक एक क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे और प्रॉपर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको क्वेश्चन के साथ डील करना है, how you will deal the question. अगर क्वेश्चन आ रहा है, नहीं आ रहा है, अगर नहीं भी आ रहा है, थोड़ा सा भी न्यूज आपने पढ़ी है तो उसे कैसे आप करेक्ट करेंगे, कैसे एलिमिनेशन मेथड का यूज करेंगे, किस तरीके से आप वहां तक पहुंचेंगे, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये मैं देखूंगा, सबके कमेंट्स पढ़ता रहता हूं, आपको कमेंट सेक्शन में ये चीज जरूर बताना है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Sequence of implementation EWS quota outcomes. ये ईडब्ल्यूएस और कोटा से रिलेटेड आर्टिकल है।
इसमें कुछ पॉइंट्स जो इंपॉर्टेंट है मैंने बाहर निकाल के रखे हैं और आप लोगों के लिए ये ये रहे वो आर्टिकल पॉइंट्स। देखिए, रिजर्वेशन India, India के अंदर रिजर्वेशन है वो दो प्रकार से दिया जाता है, है ना। टाइप्स ऑफ रिजर्वेशन अगर आता है तो दो प्रकार से आपको लिखना है। कौन कौन से? पहला है वर्टिकल रिजर्वेशन और दूसरा है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। क्लियर हुआ? कौन कौन सा? Vertical reservation and horizontal reservation. In a vertical reservation stigmatized and marginalized social group आते हैं, ठीक है। ये इसके अंदर कौन कौन आता है? मार्जिनलाइज्ड सोशल ग्रुप, ये याद रखना है आपको। क्लियर? जैसे एस सीज, एस टीज, ओबीसीज, है ना, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लोग भी इसमें आ जाते हैं, ये वर्टिकल रिजर्वेशन के अंदर आता है। क्लियर हो गया? सिंपल सिंपल रिजर्वेशन जो दे दिया गया। अब आप बोलेंगे सर ये तो हमें पता है vertical reservation, but what is horizontal reservation? Yes, horizontal reservation क्या होता है? क्रॉस कटिंग कैटेगरी, मतलब कैटेगरी के अंदर ही रिजर्वेशन देना। सपोज एससी कैटेगरी है उसके अंदर रिजर्वेशन, एसटी के अंदर रिजर्वेशन और ओबीसी के अंदर रिजर्वेशन। That mean reservation के अंदर reservation, that is called horizontal reservation. How? Womens को रिजर्वेशन देना, पीडब्ल्यूडी को रिजर्वेशन देना, डोमिसाइल के बेसिस में रिजर्वेशन मिलना, पर्सन विथ डिसेबिलिटी, कोई डिसेबल है, है ना, लेकिन पर्टिकुलर कम्युनिटी का है, एसटी का है, उसके अंदर उसको रिजर्वेशन मिलना, कोई वुमेन है जो एससी कैटेगरी के अंदर है या ओबीसी कैटेगरी के अंदर है या जनरल कैटेगरी के अंदर भी है, उससे रिजर्वेशन देना, तो that we called what? Horizontal reservation. Clear हुआ पॉइंट्स आपको? ओके, चलिए आगे चलते हैं हम। 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 के तहत ईडब्ल्यूएस को भी रिजर्वेशन तो है दे दिया गया है। 10% कोटा हमें पता है दिया जाता है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को, है ना। इट इज अ ट्रांसेंट। अब ये ट्रांसेंट क्यों है? सॉरी, ट्रांजिट क्यों है ये? इट कैन बी स्केप्ट, मतलब यहाँ पे एक इनकम लेवल सेट कर दिया गया है कि 6 लाख या 8 लाख रुपी जो है, 8 लाख रुपी जो है इनकम है, जिसकी 8 लाख से कम इनकम है, फैमिली इनकम है, और भी बहुत सारी कैटेगरी हैं इसकी, वो आपको जाके डिटेल में पढ़ लेना है अलग से, है ना। ये आपका होमवर्क है कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर क्या-क्या कैटेगरी दी गई है, कि क्या-क्या प्रायोरिटीज होनी चाहिए, है ना, जिस क्या-क्या पॉइंट्स होने चाहिए जिसके तहत आपको रिजर्वेशन की कैटेगरी के अंदर आप आ सकते हैं, तो वो आपको जाके पढ़ना है, है ना। तो अगर आप उस उस पॉइंट से बाहर हो गए, है ना, जो क्राइटेरिया था उस क्राइटेरिया से अगर आप बाहर हो गए तो क्या होगा, आप फिर आराम से ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बाहर आ सकते हैं, है ना, मतलब उस कैटेगरी से आप बाहर आ सकते हैं। क्लियर हुआ पॉइंट? ओके, चलिए इसमें कुछ आर्टिकल्स के अंदर भी पॉइंट्स हैं, वो भी हम देख लेते हैं फटाफट। अभी आर्टिकल के अंदर क्या बोला गया है, आर्टिकल के अंदर से कुछ हमने पॉइंट्स निकाल लिए, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे ओवर एंड अबव का कॉन्सेप्ट दिया गया है और गारंटीड मिनिमम का कॉन्सेप्ट दिया गया है। देखिए क्या होता है, सपोज कोई एक पर्सन है, एक्स पर्सन एक्स, है ना, वो एक्स की बात नहीं कर रहा हूं जो आप सोच रहे हैं, है ना, वो वाला एक्स मत सोचिएगा।
हाँ हाँ वही वही जो आप सोच रहे हैं अभी वो एक्स नहीं। हम चलिए हम एक नाम ले लेते हैं जी चिंटू जी का, है ना। चिंटू जी आ गए हमारे, चलिए चिंटू जी आ गए, ये हमारे, अरे चिंटू जी ये आ गए, ये चिंटू जी आ गए हमारे, है ना, ये भाई साहब चिंटू जी हैं। अब चिंटू जी किसी एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, है ना, दैट मीन्स इनको पहले कौन सा रिजर्वेशन मिल चुका है, इन्हें मिल चुका है वर्टिकल रिजर्वेशन। ये वर्टिकल रिजर्वेशन इन्होंने पहले ले लिया। अब चिंटू जी क्या कर रहे हैं, वो अगर इनको वर्टिकल रिजर्वेशन मिल चुका है तो ये इनको उसी कैटेगरी में दूसरा रिजर्वेशन नहीं मिल सकता। दैट मीन्स अगर ये चाहें कि ये गरीब भी हैं, ईडब्ल्यूएस मतलब ये इनकी, अ, जो पूरा क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा कि ये एससी कैटेगरी का भी रिजर्वेशन ले लेंगे और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का भी रिजर्वेशन ले लेंगे। That's totally not possible. Okay, that is totally not possible. Clear हुआ पॉइंट? ओके, अब यहां पे कुछ और पॉइंट्स है वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं, जैसे, जैसे कि ये कि ओवर एंड अबव क्या होता है। Open category position must be allowed allocated based on merit in the first step. पहले स्टेप में क्या किया जाता है कि पहले स्टेप में जैसे अगर इनका सिलेक्शन हुआ है ना, ये चिंटू जी हैं हमारे और चिंटू जी का सिलेक्शन हो गया, अरे मुबारक हो चिंटू जी, आपका सिलेक्शन हो गया भाई, क्या बात है मिंटू चिंटू जी। चलिए चिंटू जी का सिलेक्शन हो गया किसमें, upsc के अंदर, ठीक है, और आपका सिलेक्शन हो गया है ना। अब चिंटू जी का सिलेक्शन upsc के अंदर हो गया, लेकिन चिंटू जी की रैंक कितनी आई, रैंक आई चिंटू जी की फर्स्ट। अरे भाई क्या बात है, चिंटू जी ने तो टॉप कर मारा, क्या बात है, क्या बात, वाह वाह, क्या बात, क्या बात। अब चिंटू जी ने टॉप किया तो चिंटू जी किस कैटेगरी के अंदर आएंगे, देखिए वो है एक्चुअल में एससी कैटेगरी के अंदर, बट चिंटू जी ने क्वालिफाइड किया है और प्रॉपर टॉपर बने हैं। दैट मीन्स उन्हें रिजर्वेशन की जरूरत ही नहीं थी, है ना। उनका कट ऑफ जो है प्रीलिम्स का कट ऑफ उन्होंने बहुत अच्छे से पार किया, जो जनरल का कट ऑफ था उससे ऊपर लेके आए, मेंस के अंदर भी उन्होंने ऐसे किया, इंटरव्यू के अंदर भी उन्होंने ऐसे किया, ओवरऑल उन्होंने, अ, बहुत अच्छे, अ, नंबर्स लेके आए, इसीलिए तो टॉप, अ, टॉपर बने वो, है ना। तो चिंटू जी को एससी कैटेगरी के अंदर नहीं रखा जाएगा, चिंटू जी को ओपन कैटेगरी के अंदर उनकी रैंक मिलेगी और उन्हें ओपन कैटेगरी, कैटेगरी के अंदर ही रखा जाएगा। क्लियर हुआ आपको, है ना। तो वीआर जो है vertical, uh, reservation position should be allocated to eligible individual in the second step. ये जो है सेकंड स्टेप में इसको एलोकेट होगा। तो चिंटू जी अगर यहां पे फुलफिल हो गए हैं, है ना, टॉप, टॉपर बन गए हैं, तो वो चिंटू जी को जनरल कैटेगरी के अंदर रैंक मिलेगी। लेकिन समथिंग चिंटू जी के एक भैया जी हैं, मतलब दोस्त है पिंटू जी। अब पिंटू जी क्या है, पिंटू जी के थोड़े से कम नंबर आए थे, ये भी एससी कैटेगरी के अंदर से बिलोंग करते हैं, बट इन्हें जो मिला है, इनके थोड़ा सा कम रैंक आई, तो इन्हें जो मिला इस किस कैटेगरी के अंदर मिलेगा, इन्हें, इन्हें मिलेगा एससी कैटेगरी के अंदर रैंक, है ना। तो आपको चीजें आई होप क्लियर हो गई होंगी, है ना। और सेकंड होता है गारंटेड मिनिमम, मतलब ये है कि guaranteed minimum rule which would guarantee a minimum number of positions to be a member of beneficiaries group regardless of whether they enter through reserve or open merit position.
यहां पे ये कह रहे हैं कि आप मेरिट में आए या ना आए, सपोज ये मेरिट में आए, मेरिट में एससी का रिप्रेजेंटेशन चिंटू जी ने कर दिया है ना, मतलब आईएएस के अंदर, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। सपोज यहां पे चिंटू जी उस साल पढ़ाई नहीं कर रहे थे तो चिंटू जी का सिलेक्शन नहीं हुआ, तो चिंटू, लेकिन पिंटू जी जो है थोड़ा सा पढ़ रहे थे, वो अपना बेसिक बेसिक में पढ़ रहे थे और पिंटू जी का सिलेक्शन हो गया, लेकिन पिंटू जी ने टॉप नहीं किया। तो पिंटू जी किस कैटेगरी के तहत गए, तो चिंटू जी को भी लेना पड़ेगा। पिंटू जी तो एससी कैटेगरी के अंदर चले गए, लेकिन एक सीट और खाली थी, दो लोगों को लेना था एससी कैटेगरी के अंदर, है ना। लेकिन पिंटू जी क्या हो गए, पिंटू जी का सिलेक्शन नहीं हुआ, तो पिंटू जी को फिर किस कैटेगरी के अंदर लिया जाएगा, अगर उनके थोड़े से कम नंबर है, अगर वो एलिजिबिलिटी, अ, कर रहे हैं तो उन्हें फिर लिया जाएगा एससी कैटेगरी के अंदर, उनका सिलेक्शन किया जाएगा। क्लियर? That means हमें इस सीट को, दो सीट को फुलफिल करना ही करना है, दो एससी कैटेगरी है तो उसे करना ही करना है। I think, I hope आपको ये चीजें क्लियर हो गई होंगी, है ना। मैंने डिटेल में समझाने की कोशिश की है, है ना। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल देखेंगे, the gun and the pen. Gun और पेन दोनों साथ में, बहुत खतरनाक चीज है। जब ये दोनों चीजें मिल जाती है ना, गन और पेन, बहुत खतरनाक, अ, कॉम्बिनेशन बनाती है। जनरली अभी यहाँ पे यह आर्टिकल कहता है नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, है ना, उन्होंने, अ, एक मीटिंग मिला, बुलाई थी, सभी स्टेट के होम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर्स को बुलाया और साथ में उनके साथ मीटिंग किया, उनके साथ बात की कि यार ये कैसे नक्सलिज्म को खत्म किया जाए और किस तरीके से हम टेररिज्म के ऊपर, अ, अपना पकड़ बना सकते हैं, ये टेररिज्म को कैसे हम खत्म कर सकते हैं, है ना। उन्होंने अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के बारे में बात करी। इसके बारे में मैं आपको बहुत अच्छे से प्रीवियस आर्टिकल्स के अंदर, प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर डिटेल में डिस्कस हम पहले ही कर चुके हैं, बट आज भी थोड़ा सा मैं पॉइंट्स बता दूंगा, है ना। इन्होंने बोला कि जो लिंकेज रखते हैं नेक्सस ऑफ टेररिज्म, उनको कैसे खत्म करें, है ना, ये सारी चीजें इन्होंने बात की, डिस्कशन हुआ। फिर इसके बाद उन्होंने एक वर्ड का यूज किया, बहुत अच्छा वर्ड है, इसलिए मैंने आप लोगों के निकाल के रख लिया है, अर्बन नक्सल्स। ये अर्बन नक्सल्स क्या होते हैं इसको हम देखेंगे, है ना। इस टर्म का यूज मोदी जी ने किया है। आप कभी भी इस तरीके से देखिए, आर्टिकल के अंदर पहला आपको क्या निकालना है, इंफॉर्मेशन निकालनी है। कोई भी डेटा आ रहा है तो वो डेटा निकालना है आपको। और क्या निकालना है, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन निकाल लिया आपने, डेटा निकाल लिया, कुछ वोकैब आ रही है आपके लिए, है ना। Vocab in the sense English की वोकैब नहीं, ऐसी वोकैब जो आप अपने आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं। उस एक वर्ड से आपका एक लाइन डिफाइन हो जाएगी, है ना। आप एक बड़ी सी लंबी लाइन लिखेंगे, उसकी जगह अगर आप वो एक वर्ड लिख देंगे तो वो डिफाइन हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको पॉइंट को निकालना है, जो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, है ना, डिस्कशन के दौरान। तो वो निकालना है, उस, उसको हम डिस्कस करेंगे। अगर आप वो आंसर में पुट करते हैं तो आपको कम वर्ड में ज्यादा क्वालिटी वाला आंसर आप दे सकते हैं, है ना। चलिए, अर्बन नक्सल्स क्या होता है? Urban Naxals are educated people. ये क्या रहते हैं? पढ़े लिखे लोग रहते हैं, लेकिन अनपढ़ों जैसा काम करते हैं। हाँ भाई, Urban Naxal are educated people in academic, academia, media, NGOs, अलग अलग जगह पे, है ना, अर्बन सिविल सोसाइटीज के अंदर अलग अलग जगह पे लोग रहते हैं, है ना। लेकिन ये क्या करते हैं, ये सपोर्ट करते हैं, वायलेंस को सपोर्ट करते हैं, इंसर्जेंट को सपोर्ट करते हैं। अगर स्टेट के अंदर वो इस तरीके से चीजों को सपोर्ट करते हैं तो उन्हें अर्बन नक्सल्स कहा जाएगा। देखिए नक्सलिज्म की मैं बात करूं अगर, तो नक्सलिज्म कैसे आया, कहां से आया, इसकी बहुत पुरानी हिस्ट्री है, है ना। अभी नक्सल्स, थोड़ा सा मैं इसको बढ़ा देता हूं, ठीक है। नक्सल्स, नक्सल्स जो थे अभी भी हैं, छत्तीसगढ़ तरफ काफी ज्यादा नक्सल्स हैं, है ना। तो नक्सल्स जो हैं ये आप देखेंगे कि छत्तीसगढ़ की तरफ ये इस तरीके से मैप है, एमपी छत्तीसगढ़ तरफ, तो बहुत सारे ऐसे लोग जो अपने आप को स्टेट से अलग मानते हैं, वो ये मानते हैं कि यार हम स्टेट्स का पार्ट नहीं है, और ये वो ये वो ये सोचते हैं, वो पढ़े लिखे नहीं होते हैं, नॉलेजेबल नहीं होते हैं थोड़ा सा, है ना। वो ये मानते हैं कि यार हमारे साथ अत्याचार किया जा रहा है, वो पीछे रह जाते हैं, मतलब बैकवर्ड काफ़ी ज़्यादा रह जाते हैं सोशली और एजुकेटली, एजुकेशन के तौर पर, सो, सोशली हर तरीके से वो अगर वो पीछे रह जाते हैं तो वो अपना हथियार उठा लेते हैं और नक्सल बन जाते हैं, बोलते हैं हम स्टेट को, हम स्टेट की कोई भी लॉ को नहीं मानते हैं, है ना, ये सारी चीज़। और कोई अर्बन नक्सल क्या कहेंगे यार वो पढ़े लिखे लोग हैं, ऐसा नहीं है, वो जानते हैं, वो सारी चीज़ों को जानते हैं, वो लॉज जानते हैं, वो रेगुलेशन जानते हैं, उनको सबके पास सब सारी चीज़ें हैं, उनके पास पैसा है, सब कुछ है, गरीबी नहीं है। इनके पास गरीबी है जो एक्चुअल गरीबी रहती है, खाने को नहीं रहता, बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी रहती हैं, है ना। लेकिन जो अर्बन नक्सल्स हैं उनके वो पढ़े लिखे हैं, है ना, मीडिया के लोग हैं, एनजीओ के लोग हैं, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन वो अपने फायदे के लिए वायलेंस करने की कोशिश करते हैं, वायलेंस करवाते हैं, लिंकेज रहते हैं उनके, है ना, इंसर्जेंट वगैरह करवाते हैं, तो ये सारी चीजें करते हैं, उनको हम अर्बन नक्सल्स कहते हैं। क्लियर हुआ पॉइंट? आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई, क्लियर हो रही होंगी। अब अमेंडमेंट ऑफ आईटी रूल से रिलेटेड ये आर्टिकल है, मैं आपको आईटी रूल्स थोड़ा सा एक हल्का हल्का नजर में बता दूंगा, है ना। ये हमने पिछली बार भी, पिछले आर्टिकल्स के अंदर भी कई बार हम इसको डिस्कस कर चुके हैं। आप लोग अगर कंटिन्यूसली इसको फॉलो कर रहे हैं तो आपको चीजें समझ में आएंगी, तो हम कितनी सारी चीजें डिस्कस एक बार में कर लेते हैं, है ना। तो ये चीज हम पहले भी कर चुके हैं, लेकिन हम एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। अब ये आईटी रूल आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नोटिफिकेशन आता है, information and technology digital media ethics code rule 2021। Okay, important है, पूछा जा सकता है, पॉइंट्स लिखना है। These new rules broadly deal with the social media. ये जनरली रूल्स किस किस चीज में डील कर रहा है, सोशल मीडिया में डील कर रहा है, और over the top OTT platform में। आपको फुल फॉर्म भी नहीं मालूम होगा ओटीटी का क्या है, है ना। देखते तो आप बहुत हैं, प्राइम फलाना ढिमाका, अमेजॉन प्राइम देख लेते हैं, नेटफ्लिक्स वगैरह, है ना, लेकिन फुल फॉर्म पता नहीं होगा। फुल फॉर्म क्या है, ओवर द टॉप, याद रखना, ओवर द टॉप। ओके, These rules have been framed exercise the power under the section 87 clause 2, ये याद नहीं रखना है आपको सेक्शंस वगैरह, है ना, इन IT act 2000, 2000 के तहत। फिर इसको सब, अ, सप्रेस करके एक अर्लियर इंफॉर्मेशन इंटरमीडिएटली गाइडलाइंस निकाली है रूल्स 2011 के तहत। देन कुछ बैकग्राउंड देख लेते हैं। 2018 में और 2020 में दो जगह ये चीजें हुई है, इसको हम देखते हैं। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? सुप्रीम कोर्ट कहता है, Supreme Court observe that government of India में फ्रेम, गवर्नमेंट ऑफ India क्या कर सकती है, ग-, एक तरीके से पावर दे रहा है, गाइडलाइंस देता है कि गवर्नमेंट ऑफ India कोई भी किसी भी तरीके के गाइडलाइंस निकाल सकती है। क्या करने के लिए? चाइल्ड पोर्नोग्राफी को एलिमिनेट करने के लिए, रेप वाले वीडियोस, अ, या रेप चीज़ों को एलिमिनेट करने के लिए, रेप जैसी चीज़ों को हटा, हटाने के लिए गाइडलाइंस निकाल सकती है। गैंग रेप के इमेजनरीज, इमेज वगैरह, फोटोज वगैरह, वीडियोस वगैरह, इन सबको हटाने के लिए, साइट्स को, अ, ब्लॉक करने के लिए, हटाने के लिए, बैन करने के लिए, होस्ट प्लेटफॉर्म को बैन करने के लिए, एप्लीकेशन को, इन कुछ भी कोई भी गाइडलाइंस सुप्र-, अ, जो है गवर्नमेंट ऑफ India निकाल सकती है जब उसे नेसेसरी लगेगा। ये सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में कहा है। क्लियर हुआ पॉइंट? ओके, नाउ एक एडहॉक कमेटी बनाते हैं राज्यसभा के अंदर 2022 के, 20 के अंदर। ये रिपोर्ट लेके आती है अपनी और अलार्मिंग सिचुएशन देती है पोर्नोग्राफी ऑन सोशल मीडिया के अंदर कि बताइए कि जो पोर्नोग्राफी है वो सोशल मीडिया के अंदर कितनी तेजी से फैली हुई है। अभी क्या होता है, सोशल मीडिया क्या हो रहा है, तेजी से छोटे से बच्चे भी देख रहे हैं, है ना, छोटे-छोटे बच्चे जो हैं, अ, वो भी सोशल मीडिया का यूज करते हैं, है ना, घर में मोबाइल रहता है, फोन वगैरह रहते हैं, सारी चीज़ों का यूज होता है। तो सोशल मीडिया से आजकल कोई भी अछूता नहीं है, सभी लोग यूज करते ही हैं उसका। तो आप बताइए उनके ऊपर कैसा इफेक्ट पड़ेगा अगर सोशल मीडिया के अंदर ही, इंस्टाग्राम के अंदर, फेसबुक के अंदर अगर पोर्नोग्राफी आप देखने को मिलेगी तो, है ना, तो ये पूरी सोसाइटी को बर्बाद करने का एक तरीके से, अ, सारी चीज़ें चल रही हैं, तो इसे हमें रोकना है। Social media and effect of children in the society as a whole recommended for the enabling identification of first originator of such content. तो वो कंटेंट कहाँ से ओरिजिन हो रहा है उसे क्या करना है, उसे हमें ट्रेस करना है। जनरली क्या होता है कि कोई भी कंटेंट एक्स जगह पे, अ, ओरिजिनेट हुआ, फिर वो आगे बढ़ा, फिर वो शेयर हुआ, फिर वो शेयर हुआ, फिर वो शेयर हुआ, तो पता नहीं चलता कि यार कहाँ तक पहुंच गया। जैसे आपने देखा होगा कि व्हाट्सएप के अंदर अभी कुछ टाइम पहले क्या होता था कि बहुत सारे मैसेज आते थे और उसे बस फॉरवर्ड करे जा रहे, फॉरवर्ड करे जा रहे, तो वो फेक न्यूज की कैटेगरी में आ गया था, है ना, कि फालतू की न्यूज थी और फेक न्यूज बस, और इसका पता नहीं चलता था वो किसने जनरेट की, है ना। तो अभी जब ज्यादा बार, अ, उसे, उसे इसलिए हमने क्या कर दिया, उसे रेगुलेशन लेके आए कि ज्यादा बार अब क्या होगा कि अगर, अ, उसे फॉरवर्ड किया जाएगा तो वहां पे लिखा देंगे और उसका ट्रेस होगा कि वो कहां से एक्चुअल में ओरिजिनेट हुआ है। क्लियर? तो इसी चीज की बात की जा रही है कि ओरिजिन कहां से है उसे देखना पड़ेगा। The government brought video streaming over the top OTT platform under the ambit of ministry of information and broadcasting. तो इसके पहले जितने भी ओटीटी प्लेटफॉर्म थे वो इंडिपेंडेंटली काम कर रहे थे, बट नाउ फ्रॉम ऑनवर्ड्स 2020 क्या हो गया है, ओटीटी प्लेटफॉर्म सभी के सभी ministry of information and broadcasting के अंदर काम करेंगे। क्लियर हुआ पॉइंट? ओके।
देख लीजिए क्या क्या गाइडलाइंस से मैंने इसको लिख दिया है, ये काफ़ी ज़्यादा डिटेल में लिखा हुआ है। आप अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से इन गाइडलाइंस को जाकर रीड कर सकते हैं। ये लेक्चर की pdf मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, वहां पे आपको जाना है और pdf को डाउनलोड करके इसको रिवाइज कर लेना है। बाकी अदर चीज़ें भी मैं लेके आता रहूंगा, जो कि उस सारी pdf आपको उस ग्रुप में मिल जाएगी। ग्रुप का डिस्क्रिप्शन, चैनल का डिस्क्रिप्शन आपको, अ, चैनल की लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर भी मैं क्या कर दूंगा, उसे, अ, पिन कर दूंगा, है ना, डाल के कमेंट करके। ओके, तो ये आपको याद रखना है और चैनल का नाम याद रख लीजिए, eduverse news analysis, इसी नाम से हमारा जो है, अ, telegram channel भी है, उसे आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? ओके, फटाफट मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ कैटेगरी क्या क्या है सोशल मीडिया के अंदर की। सोशल मीडिया इंटर, एक है इंटरमीडिएटरीज, एक है सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरीज। ये दोनों कैटेगरीज आपको ध्यान रखनी है, दोनों नाम याद रखने हैं ना। और थर्ड है due diligence to be followed by intermediaries, क्या ड्यू डिजिलेंस फॉलो करेंगे, है ना, ये चीज़ आपको याद रखनी है। ओके, तो ये सारी चीज़ें आप एक बार जाकर रीड करेंगे और किसी को कोई भी दिक्कत होती है तो वो सीधे से सीधे कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है कि ये सर हम मुझे इसमें ये प्रॉब्लम है, नेक्स्ट डे हम उसको लेके आएंगे और डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, है ना। मुझे ऐसा लगता है कि इसको इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत है नहीं, है ना। तो बट आप एक बार जस्ट नज़र मारना है और रीड करना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है, इसको लर्न नहीं करना, रटना बिल्कुल भी नहीं है। जो चीज़ याद करने वाली होती है मैं आपको बता देता हूँ ये चीज़ याद करने वाली है, बट जो चीज़ याद करने वाली नहीं होती मैं वो भी बता देता हूँ कि ये चीज़ आपको याद नहीं करनी है, है ना। तो इसमें बस छोटी छोटी चीज़ें हैं कि आपको इंप्रिजनमेंट हो सकती है सामने वाले को अगर वो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ वगैरह करता है और ऐ-, ऐसी चीज़ों को फैलाता है, ऐसे मटीरियल को, अ, शेयर्स करता है, है ना, रेप और सेक्सुअल से रिलेटेड, अ, चीज़ों को करता है तो उसे, अ, पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है, है ना। अनलॉफुल इन्फॉर्मेशन को अगर, अ, अलग-अलग जगह पे फैलाता है, प्रो-, प्रोहिबिट है, मतलब एक तरीके से जितने भी नेगेटिव चीज़ें हैं। देखिए जब भी अगर इसके ऊपर प्रीलिम्स के ऊपर क्वेश्चन आया तो मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, है ना, एक बहुत बढ़िया से ट्रिक बताता हूँ, कोई क्वेश्चन नहीं छूट के जाने वाला। क्या करना है जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, क्या करना है आपको इम्पो-, याद रखना है, जो भी नेगेटिव चीज़ें हैं उस सब पर यस टिक कर देना कि yes it is a part. जो भी पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं, यार ये आप सोचिए ना, लॉजिकली सोचिए कि कोई भी अगर पोर्नोग्राफी फैलाएगा, है ना, चाइल्ड पोर्नोग्राफी किसी को सेंड कर रहा है, तो क्या वो क्राइम है? यस, ऑब्वियसली कहीं ना कहीं वो नेगेटिव के अंदर दर्शाता है, है ना। तो आप चाइल्ड पोर्नोग्राफी क्या कर सकते हैं, आप इस तरीके से शेयर नहीं कर सकते, खासकर चाइल्ड पोर्नोग्राफी है वो, तो वो नहीं कर सकते हो, है ना, तो वो क्राइम आ जाएगा। इस तरीके से जो भी नेगेटिव चीजें आपको दिख रही हैं ऑप्शंस के अंदर, उसे एलिमिनेट करना। अभी हम देखेंगे कि कैसे चीजों को करना है अपने को, है ना। वही रूल्स ओटीटी प्लेटफॉर्म के जो भी रूल्स हैं मैंने वहां पे ये लिख दिए हैं कि जैसे मूवीज के अंदर आपने देखा होगा ना कि आपको एडल्ट है तो ये मूवीज एडल्ट कैटेगरी के अंदर आती है। मूवी भी जब देखने जाते होंगे तो, अ, अंडर सिक्सटीन है या अंडर थर्टीन है या अंडर सेवन है, ये सभी एज में क्लासीफाई होता है। आपको सारी चीज़ें पता है, आप लोगों ने मूवी देखी होगी, है ना। यू मतलब यूनिवर्सल होता है, ए मतलब एडल्ट होता है।
तो ये सब रेटिंग दी जाती है हर मूवी को, ये डिसाइड करते हैं कौन है, कहाँ है, कैसा है, तो वो ये सारी चीज़ें ये डिस्प्ले होता है, है ना, कि जब भी मूवी चलेगी उसके ऊपर ये चीज़ डिस्प्ले होगी कि ये कितना है। अब उसके ऊपर फिर कुछ रूल्स बताए गए हैं, सेल्फ रेगुलेशन रूल्स भी हैं कि पब्लिशर्स के क्या रूल्स होने चाहिए और जो देख रहा है उसके रिगार्डिंग भी कि हाँ उसमें पेरेंटल कंट्रोल होना चाहिए कि पेरेंट्स कंट्रोल कर सकेंगे, ऐसा कुछ आप बनाइए, इनेबल करिए अपने एप्लीकेशन के अंदर, O T T sorry O T T platform के अंदर, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, है ना। It's establish the inter departmental committee को किया जाएगा जो भी ऐसे रिलेटेड मैटर्स हैं उन मैटर्स को सुनने के लिए। क्लियर? अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ओवरसाइट मैकेनिज्म भी लेके आया गया है, है ना। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, सारी चीज़ें हम देखेंगे, डिस्कस कर ही रहे हैं। ओके, वही सारी चीज़ें रिजर्वेशन से रिलेटेड जो भी पॉइंट थे हमने डिस्कस भी कर लिए थे। ओके, अभी मनरेगा से रिलेटेड बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। ये आर्टिकल बहुत अच्छा है, है ना। इसमें बताया जा रहा है, मैं फटाफट एक को बता देता हूँ ये आर्टिकल क्यों आया है, कैसे आया है। देखिए यहाँ पे greater diversification of permissible work की बात की जा रही है और फ्लेक्सिबिलिटी की बात की जा रही है कि जो मनरेगा के अंदर वर्क देते थे अब उस वर्क की जो कैटेगरी है, डाइवर्सिफिकेशन है, उसको बढ़ाने जाने बढ़, बढ़ाए जाने की बात यहाँ पे की जा रही है। एक रिपोर्ट तैयार की है ministry of rural and development के द्वारा। यहाँ पे एक सर्वे किया गया है, एक तरीके से इंटरनल बॉडी कमीशन हुआ है, उन्होंने सर्वे किया है और इस सारी चीज़ें पाए हैं, है ना। एक रिव्यू कमेटी बनाई है, कौन कौन से स्टेट के अंदर, ध्यान से देखिए, Andhra Pradesh, Arunachal Pradesh, Karnataka, Nagaland, Gujarat, Jharkhand, Himachal Pradesh and union territory of Jammu and Kashmir. तो ये याद रखना है, लेकिन ये रटना नहीं है, बस जस्ट आपको रीड करना है। ओके, फिर यहाँ पे एक छोटी सी चीज, यहाँ पे ये कंसर्न बता रहे हैं कि एट प्रेजेंट मिनिमम वेज जो है farm land farmer farm labour का कितना है गुजरात के अंदर, एक केस स्टडी दी गई है। तो देखिए जब भी अगर ये एथिक्स के अंदर आता है, जी एस फोर के अंदर कभी ऐसा टॉपिक आता है मनरेगा से रिलेटेड या वर्क से रिलेटेड, राइट टू वर्क से रिलेटेड आर्टिकल्स ये आते हैं, है ना, क्वेश्चंस कभी भी आते हैं, तो आप वहां पे ये केस स्टडी जैसे पुट कर सकते हैं, है ना। तो ये बहुत अच्छा पॉइंट है, आप चाहें तो इसको अलग से एक नोट्स बनाइए, एक कॉपी तैयार कीजिए। मैं आपको बताता चलूंगा, जी एस टू हो गया, है ना, जी एस वन हो गया और जी एस थ्री हो गया, फोर हो गया, ऐसे हो गया। यहाँ पे केस स्टडी में आपको ऐसे के अंदर ये पुट कर सकते हैं, कहाँ कहाँ। देखिए इन्फॉर्मेशन को याद रखना सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको उसको यूज करना आना चाहिए, है ना। इंफॉर्मेशन आपके लिए तभी वो सही साबित होगी, आप कितना भी पढ़ लीजिए, कितना भी चीजें रट लीजिए, लेकिन वो चीजें तब तक आपके लिए उपयोगी नहीं है जब तक आप उसका सही तरीके से यूज नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको मैं यूज करना सिखाऊंगा। आप छोटा सा पढ़िए, ज्यादा मत पढ़िए, मैं बिल्कुल बोलता हूं, आप सौ चीजें मत पढ़िए, आप दो चीजें पढ़िए, लेकिन उस दो चीज को यूज करना आपको आना चाहिए, है ना, कि आप उस दो चीज को ऐसे के अंदर G S one, G S two, G S three, G S four हर कहीं यूज कर पाए। आपको इस तरीके से उसको लिखना आना चाहिए, तब आपकी पढ़ाई अच्छी होगी, तब आपके नंबर आएंगे, है ना। कम एक स्मार्ट स्टडी करनी है हमें, हार्ड वर्क करना है, लेकिन उसके साथ साथ स्मार्ट स्टडी भी करनी है। ओके, तो ये केस स्टडी देख लेते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि गुजरात के जो फार्म लेबर्स थे उनकी जो मिनिमम वेज है थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज है, जबकि मनरेगा में वहीं पे वेज कितनी है टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन, जो कि बहुत गलत चीज है, है ना, मतलब एक मिनिमम वेज से भी कम है। द प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर जो है, अ, इससे ज्यादा पे करते हैं। नागालैंड के अंदर बताया गया है कि जो, अ, वेज है दो सौ बारह रुपए पर दिन, अ, पर डे का है, है ना। मनरेगा के अंदर यहाँ पे गुजरात में फिर भी दो सौ उनतीस रुपए है, नागालैंड के अंदर ऐसी जगह जहाँ पे बहुत ज्यादा डिफिकल्ट सिचुएशन है सारी चीजें, वहां पे वेज की, अ, वेज जो है दो सौ बारह रुपए। आप सोच, खुद सोचिए ना कितना कम है हाँ, एक दिन का वेज, है ना। फिर जम्मू कश्मीर के अंदर दो सौ चौदह रुपए, आप देखिए कितनी, कितना कम वेज है ये एक दिन का, आप एक दिन की कमाई है किसी की, आप सोचिए दो सौ चौदह रुपए, है ना। This study, uh, this the study noted is lower than what is offered in a private contract. जो, जो नॉर्मली प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं वो भी छह सौ से रु-, छह सौ रुपए से लेके सात सौ रुपए तक की लेबर चार्ज जो है देते हैं। आप सोचिए मनरेगा कहाँ काम कर रहा है, कितना ज्यादा पीछे है, है ना, लगभग तीन से चार गुना इसको बढ़ाना पड़ेगा। ओके, इसको हम और भी डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, ये एक इसके बाद ये रहा मनरेगा का आपका। ओके, ये देखिए मैंने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख दिए हैं, हाईलाइट्स भी कर दिए हैं। आपको करना ये है, पीडीएफ को डाउनलोड करना है, इसको अच्छे से डिटेल में जाके पढ़ना है। यहाँ पे बात किया जा रहा है व्हाट इज मनरेगा। पहले तो क्वेश्चन आता है सर ये मनरेगा होता क्या है, क्वेश्चन आता है MNREGA is what, MNREGA is one of the largest. अगर कभी भी क्वेश्चन आता है मनरेगा से रिलेटेड और आपको मनरेगा का इंट्रोडक्शन लिखना है तो आप क्या करेंगे, MNREGA is one of the largest work guarantee programme in the world, launch in 2005 by the ministry of rural and development, rural development. Okay, आप इस तरीके से लिख सकते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर सौ दिन तक की हमें गारंटी मिलती है वर्क की। किसी एक साल के अंदर आपको ईयरली किसी भी एडल्ट पर्सन को, हाउस होल्ड, किसी भी एक हाउस होल्ड के अंदर किसी भी एक एडल्ट पर्सन को, जो सबसे एडल्ट पर्सन हो, उसे सौ दिन तक की काम करने की गारंटी मिलती है। और अगर काम नहीं मिला तो आप क्वेश्चन पूछेंगे ना सर अगर काम नहीं मिला तो क्या होगा? यस, अगर काम नहीं मिला तो उन्हें अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा। क्लियर हुआ पॉइंट? उन्हें अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा, है ना। तो अगर काम नहीं मिला तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस भी दिया जाएगा। इसके अंदर जो मिनिमम वेज रखा गया है वो किस एक्ट के तहत रखा गया है, यहाँ पे याद रखिएगा मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 के तहत रखा गया है। क्लियर हो गया बात। कुछ, अ, आप डेटा भी लिख सकते हैं कि रिसेंटली, अभी आपका रिसेंटली का डेटा है एज पर 2022-2023 के तहत, अ, इस ईयर में देयर वाज 15.4 करोड़ एक्टिव वर्कर अंडर द मनरेगा। तो मनरेगा के अंदर टोटल 15.4 करोड़ एक्टिव वर्कर्स हैं। क्लियर हो गया पॉइंट? ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। अभी यहाँ पे डिसेंट्रलाइजेशन प्लानिंग की बात कर रहे हैं, सेंट्रलाइजेशन प्लानिंग है, कहीं पे कुछ भी हो रहा है तो आप क्या करिए, जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उन्हें पावर ज्यादा दीजिए प्लानिंग करने के लिए और इसको इंप्लीमेंट करने के लिए इन सबको वर्क को वो अलग-अलग तरीके से इनके अंदर जो वर्क है, ऐसा नहीं कि सिर्फ नहर खुदाई का काम दे रहे हैं, है ना, सिर्फ रोड बनाने का काम इसके अंदर दे रहे हैं, आप बहुत सारे काम होते हैं उन सभी काम को दीजिए। India के अंदर क्रोनिक जो, अ, पॉवर्टी वो बहुत ज्यादा, उस क्रोनिक पॉवर्टी को, क्रोनिक पॉवर्टी को आपको यहाँ पे, अ, हटाना है, है ना, ये हमारा लक्ष्य है। क्या होता है, phenomena of whereby an individual और group is in the state of poverty under the extended period of time. मतलब ऐसा है कि उसके फादर भी गरीब थे, उसके दादाजी भी गरीब थे, है ना, वो भी गरीब है। एक आपने डायलॉग सुना होगा ना, hindi मीडियम का आई थिंक, अ, डायलॉग है ये कि, अ, मैं भी गरीब था, मैं खानदानी गरीब हूँ, है ना, मैं ऐसा नहीं कि हम, हम पहले गरीब थे फिर अमीर हुए फिर गरीब हो गए, ऐसा नहीं, हम खानदानी गरीब थे, है ना, मेरे दादा भी गरीब, उनके दादा भी गरीब, उनके परदादा भी गरीब, है ना, मेरे बाप का बाप भी गरीब। <laughs> तो इस तरीके से बहुत अच्छा सा, अ, वो डायलॉग बोलता है, आप देख, देखिएगा कभी, है ना, टाइम लगे तो। तो वही चीज बता रहे हैं कि वो जो था ना, एक, अ, जो भी उस कैरेक्टर का नाम था, है ना, तो वो क्या था, वो क्रोनिक पॉवर्टी से जूझ रहा था, है ना, लगातार उसके अंदर गरी-, अ, अ, उसके, अ, पीढ़ी दर पीढ़ी जनरेशन में क्या चली आ रही थी, पॉवर्टी चली आ रही थी, गरीबी चली आ रही थी। Okay, that mandate the Gram Sabha to recommend the work that, uh, are to be undertaken, at least 50% of the work must be executed by them. कम से कम 50% वर्क इन सबसे एग्जीक्यूट होना चाहिए मनरेगा के तहत। ओके, फिर हम बात करते हैं what are the issue associated with implementation of this scheme. मैं आपको फटाक से जल्दी जल्दी हाईलाइट्स बताऊंगा, डिटेल्स में आपको खुद जाना है और इसको जाके रीड करना है। डिले इन इनसफिशिएंसी मतलब क्या हो जाता है कि वर्क ही नहीं मिलता है ना, आ जाते हैं फिर बोलते हैं आप आई आ, कल आ जाइएगा, फिर बोलते हैं कल आ जाइएगा, फिर बोलते हैं कल आ जाइएगा। वैसे ये चीज minimum disturb wage within the 15 दिन के अंदर आपको देना पड़ेगा उनको काम, लेकिन ये मैंडेट किया किसने, मनरेगा ने। लेकिन लोगों को क्या हो जाता है, कंपनसेट नहीं मिलता है, है ना, उनको कंपनसेशन जो मैंने बोला था ना कि, अ, रोजगार भत्ता, अ, अ, कंपनसेशन मिलेगा एक तरीके से, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा, वो नहीं मिलता है। और ये डेट जो है आगे बढ़ती रहती है, ता-, मिलती है तो सिर्फ तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, नहीं मिलती तो क्या काम नहीं मिलता साहब, काम नहीं मिलता। तो ये बहुत बड़ी, अ, प्रॉब्लम है, है ना। देखिए मैं इस तरीके से ऐसा इसलिए पढ़ाता हूँ कि आप क्या हंसते खेलते पढ़ते रहिए और आपको भी मजा आए, पढ़ने में भी मजा आए और आप चीजों को याद रख पाएंगे। जब आप एग्जाम के अंदर बैठेंगे ना तो ये जो मैं चीजें करता हूँ और बोलता हूँ ना, आपको ये चीजें याद आएंगी और फिर उस समय आप ये चीजों को रिकॉल कर पाएंगे, है ना। आप सिर्फ वीडियो को सुन लेंगे तो भी आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी।
This has turn the scheme into supply based program हो चुका है। अभी ये चीज होने की वजह से क्या हो गया, ये सप्लाई बेस्ड प्रोग्राम बन चुके रह चुका है, जबकि ये कैसा प्रोग्राम था, this program is what, this program is demand based. याद रखिएगा डिमांड बेस्ड मतलब आप जाते हैं, आप बोलते हैं कि साहब हमें काम चाहिए, है ना, हमें काम चाहिए और आपको काम मिल जाता है, तो आपने डिमांड की और आपको काम मिल गया, है ना। लेकिन अभी क्या हो गया, सप्लाई बेस्ड हो गया है, मतलब सर अभी काम आया ही नहीं है, जब काम आएगा तब हम आपको इंफॉर्मेशन दे देंगे। तो ये पॉइंट निकल के आ रहा है, तो ये बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है जो हमें सॉल्व करना है। तो कंसर्न लिख, अ, अ, लिखने के लिए आए या क्रिटिकली एनालाइज करने के लिए आए मनरेगा स्कीम को, तो आपको ये पॉइंट्स जरूर याद रखना है। पहला, delay and insufficiency in funds, funds कम है, बहुत ज्यादा पैसा ही नहीं मिलता है, वेजेस ही नहीं मिलता है, काम ही नहीं मिलता। पहले तो काम बहुत लेट मिलता है, दूसरा काम मिल भी जाता है तो जो फंड्स हैं, जो पैसा है वो रिलोकेट नहीं होता है, बहुत टाइम लग जाता है, है ना। ये चीज याद रखना है। कास्ट बेस्ड सेग्रीगेशन बहुत ज्यादा है, है ना। जैसे there was significant variation in delays by caste, while 46% of the payment to SC scheduled caste worker और 37% STs को worker were completed in the mandate 7 period, 7 दिन के अंदर देना होता है, है ना। It was dismissal to 26% of non SC ST worker. तो जो non S T S C worker है उनके साथ बहुत ज्यादा ज्यादती हो जाती है, वो बेचारे जो गरीब लोग हैं वो क्या करेंगे, है ना, उनके साथ ज्यादती हो जाती है। इनको तो दे दिया जाता है, इनको मिल जाता है, लेकिन वो लोग जो होते हैं जो बहुत एक्चुअल में एक्यूटली पुअर होते हैं उनके साथ बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये कास्ट बेस्ड सेग्रीगेशन जो है एक नेगेटिव पॉइंट है, इसके तहत ये भी आप लिख सकते हैं, negative impact of caste based segregation. Okay, Madhya Pradesh, Jharkhand, Orissa, West Bengal इसके अंदर काफी ज्यादा देखने को मिलता है। इनइफेक्टिव रोल ऑफ पीआरआई, जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उसका रोल जो है बहुत ज्यादा इनइफेक्टिव हो गया है, है ना, उसका रोल सही से नहीं हो पा रहा है, ऑटोनॉमी बहुत कम है उसकी, gram panchayat not able to implement this act effectively और इफिशिएंट मैनर में इसको इंप्लीमेंट नहीं कर रहा है, तो ये बहुत नेगेटिव पॉइंट है। Large number of incomplete work, मतलब ऐसा भी है कि काम पड़े हुए हैं तो पड़े हैं पर उसको करवा नहीं रहे, है ना, तो बहुत सारे काम अभी भी ऐसे हैं जो पड़े हुए हैं और इशू ऑफ क्वालिटी वर्क आ जाता है, उसकी वजह से कर, करवाते नहीं है, तो ये काम पड़े हुए हैं, तो ये भी लिख सकते हैं। Fabrication of job cards, job cards है ना, सेवरल इशू निकल के आ जाते हैं, जैसे कि बहुत सारे फेक कार्ड्स बना ले, लिए जाते हैं मनरेगा के, और जो लोग एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं उनके नाम पे कार्ड बन जाते हैं। ये कभी-कभी ऐसा भी होता है, इवन मैंने खुद देखा है, है ना, कि, अ, ऐसा भी हुआ जिसके ऊपर रिपोर्ट वगैरह हुई थी, भाई की बहुत सारी फिर चीज़ें हुई थी कि एक बंदा था वो जो है डेथ हो गई उसकी, है ना, अब उसके नाम का कार्ड बना हुआ है और उसके नाम पे जो है पैसा निकलते जा रहा है, बट वो बंदा है ही नहीं। अब सोच लीजिए ना कैसा, कैसी चीजें हो रही, तो कितनी धांधलेबाजी हो रही है, तो ये पॉइंट हमको याद रखना है। ओके, बहुत ज्यादा फिक्टिशियस नेम्स हैं और मिसिंग एंट्रीज हैं बहुत ज्यादा, ये सारी चीजें याद रखना है। वे फॉरवर्ड में आप देख सकते हैं कि There is need to be a better coordination between the various government department and the mechanism to allot and measure the work, है ना। अलग-अलग डिपार्टमेंट को क्या करना चाहिए, एक तरीके से कोऑर्डिनेशन करना चाहिए कि क्यों, कैसा, किस तरीके से वर्क हो रहा है, कैसे होना चाहिए, है ना। वुमेन सेक्टर में काफी ज्यादा हेल्प किया है वुमेन्स को इसने, इसलिए एवरेज अर्न 22.24% जो है वुमेन की जो अर्निंग है कैपेसिटी है वो बहुत ज्यादा कम है। वुमेन्स को हेल्प तो कर रहा है बट वुमेन को कम दिया जाता है, इसके तहत बहुत कम पैसे देते हैं less to their male counterparts, उनके मेल काउंटर पार्ट्स से, है ना। तो ये पॉइंट्स आपको लिखना है जिसे हमें सॉल्व करना है, है ना। तो जो अपने प्रॉब्लम थी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ही वे फॉरवर्ड होगा। क्लियर हो गया पॉइंट? ओके। अब मनरेगा के अंदर बहुत सारी स्कीम्स को आप इंक्लूड कर सकते हैं, बहुत सारी चीजों को इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि ग्रीन India इनिशिएटिव, पेड़ लगाने का काम भी आप दे सकते हैं, है ना, मनरेगा के तहत। स्वच्छ भारत अभियान, साफ सफाई का काम भी दे सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से अदर स्कीम से रिलेटेड जो भी वर्क है वो भी आप दे सकते हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है। चलिए देखते हैं upsc सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के अंदर एक पीवाईक्यू देख लेते हैं अपन, है ना। आ, आंसर न दीजिए, देखिएगा बेटा, है ना। ओके चलिए, Among the following who are eligible to benefit from the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantees Act? बताइए, ऑप्शन आपके सामने है, वीडियो को पॉज करना है, आंसर देना है, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। आफ्टर that मैं आपको इसको बता, बताऊंगा। I hope आप लोगों ने अब तक कर लिया होगा। चलिए, इसका आंसर है adult member of any household. अब देखिए आप किस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे। आप बताइए, एडल्ट मेंबर ऑफ only हटा देना है, upsc के अंदर only वर्ड हटा देना। Schedule caste and schedule tribes, क्या सिर्फ शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स को दिया जाएगा? नहीं। अभी हमने देखा कि कास्ट बेस्ड क्या हो रहा है, सेग्रीगेशन हो रहा है, मतलब एससी और एसटी तो है ही है, उसके साथ भी हो रहा है, तभी तो सेग्रीगेशन करेंगे। अगर सिर्फ इनको दिया जाता तो फिर क्या सेग्रीगेशन करते, फिर तो कर ही नहीं पाते। ये पॉइंट हट गया। Now adult member of BPL, क्या सिर्फ गरीब को दिया जाएगा, कोई एससी एसटी वो है उसको नहीं दिया जाएगा? नहीं। अभी हमने देखा है कास्ट बेस्ड हो रहा है सेग्रीगेशन, मतलब कास्ट तो इंक्लूड है ही, तो सेकंड ऑप्शन भी गलत। Okay, adult member of household of all backward community, सभी के सभी बैकवर्ड कम्युनिटी को दिया जाएगा, ऐसा भी नहीं सिर्फ बैकवर्ड कम्युनिटी को दिया जाएगा, नहीं नहीं। Adult member of any household, देखिए राइट टू वर्क है, ये हर इंसान को दिया जाएगा, मतलब कोई भी इंसान हो सकता है, कोई भी मतलब कोई भी, जरूरी नहीं कि वो बैकवर्ड कम्युनिटी से आता है या गरीब है या कुछ भी है, है ना, कोई भी इंसान इसमें जाके एडल्ट मेंबर होना चाहिए, अपने घर का वो काम कर सकता है। क्लियर? ओके, देखिए ये एक्सप्लेनेशन देख, देख सकते हैं आप, है ना, यहाँ पे दिया गया है, तो आप इसको जाकर रीड करेंगे, वही सारी चीजें हैं जो मैंने आपको बताया। देखिए India steel industry is world second largest. अब India की जो स्टील इंडस्ट्री है वो दुनिया की सबसे, अ, सेकंड लार्जेस्ट की, अ, वर्ल्ड की कंपनी बन चुकी है, है ना, स्टील इंडस्ट्री बन चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रिसेंटली बिकम, अ, कहा है, ये सारी चीज एम्फेसिस किया इंडियन स्टील इंडस्ट्री को become the second largest after China. Okay, ये कौन, according to DPIIT, DPIIT full form याद रखना, department of promotion industry and internal trade. The total steel production capacity of country is 154 million ton. कितना है? 154 MT million ton. Okay, India produce 10.14 million. ये देखिए, ये डेटा याद नहीं रखना है आपको, हाँ ये याद रख सकते हैं 154 मिलियन टन, है ना। और अभी हमारा टारगेट क्या है? डबल करने का टारगेट है। India ने इस टारगेट को सेट किया है, ये टारगेट जरूर से याद रखना है आपको। ये आप अगर आंसर के अंदर पुट कर सकते हैं तो आपको ही हेल्पफुल मिलेगा कि 154 मिलियन टन से हम क्या करना चाहते हैं, पर एनुअल हम 300 मिलियन टन करना चाहते हैं अगले 9 से 10 साल के अंदर अंदर, मतलब 2030 32 तक हम ये अचीव करना चाहते हैं। क्लियर? आई होप आपको चीजें क्लियर होगी हो, हो रही होंगी। चलिए मैप में हम फटाफट देख लेते हैं कि कौन से स्टेट वाइज जो है स्टील का प्रोडक्शन कहां कहां कितना हो रहा है, सबसे ज्यादा कहां हो रहा है। देखिए दो स्टेट जो है, झारखंड आप देखिए दूसरे नंबर पे है और पहले नंबर पे उड़ीसा है। क्वेश्चन आता है कि सबसे ज्यादा स्टील प्रोडक्शन India के अंदर किस स्टेट के अंदर हो रहा है, आंसर बताइए, उड़ीसा के अंदर। नंबर्स याद नहीं रखने हैं, हाँ एक रफ आइडिया रख सकते हैं कितना डिफरेंस आ रहा है, है ना, बाकी नंबर्स याद नहीं रखने हैं, बस स्टेट के नाम याद रखने हैं। उड़ीसा के अंदर सबसे ज्यादा हो रहा है। सेकंड नंबर पे कौन है? झारखंड है। ओके, सेकंड नंबर पे झारखंड है। थर्ड नंबर पे कौन है? जी हाँ, थर्ड नंबर पे कौन है? छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ भी थर्ड नंबर के अंदर आता है। फोर्थ नंबर पे कर्नाटका आता है, ये याद रखना है आपको। फिफ्थ नंबर पे महाराष्ट्र आता है, है ना। सिक्स नंबर पे गुजरात आता है और सेवन नंबर पे वेस्ट बंगाल आता है। ओके, तो ये सभी स्टेट्स के नाम तो टॉप सेवन स्टेट्स के नाम तो आप कम से कम याद रख सकते हैं। देखिए दो चार बार रीड करेंगे, pdf डाउनलोड कर लिए, आज अभी आपने सुन लिया है ना। पहले उड़ीसा, ओ डी, जैसे ऐसा ये देखिए स्टील है, स्टील का प्रोडक्शन हो रहा है, स्टील उड़ीसा, नीचे यहां शुरू किया और यहां गया, है ना, ये ऊपर की ओर बढ़ने की कोशिश करी उड़ीसा और झारखंड, लेकिन दिखा ऊपर की ओर ये बढ़ा, लेकिन दिखा यार ऊपर मजा नहीं आ रहा, ऊपर ठंड बढ़ गई, उसको ऐसा लगा, है ना। आप यहां से जा रहे हैं स्टील खोदते हुए और यहां तक नहीं, नहीं बोला यार अब ऊपर नहीं जाना, ऊपर जो है पहाड़ आ गया, पहाड़ में नहीं खोद पाएंगे, पहाड़ में बड़ी दिक्कत जाएगी, है ना, चलो नीचे चलते हैं, नीचे चल के देखते हैं। तो फिर आप क्या करते हैं, आप नीचे जाने की कोशिश करते हैं, फिर आप जाते हैं, ये देखिए आप कहाँ पहुंच गए, आप पहुंच गए तीस, सॉरी आप यहाँ छत्तीसगढ़ पहुंच गए, है ना। आज आपको मैं ये चीज याद करवा के रहूंगा, है ना, याद टेंशन मत लीजिए। आप उड़ीसा से चलिए, उड़ीसा कोस्ट में गए, उड़ीसा से आप झारखंड गए दूसरे नंबर पे, पहला दूसरा, फिर आपको ऊपर क्या दिखता है, आपको ऊपर आपको देखता है यार पहाड़ी पहाड़ है, है ना, पहाड़ है ना ऊपर, तो बोलते हैं सर मुझे यहाँ पे नहीं जाना, पहाड़ में बड़ा थकान होती है, वहां पे खुद खुदाई करने में प्रोडक्शन में हालत खराब हो जाएगी, है ना, माइनिंग वगैरह करने में भी दिक्कत हो जाएगी, हम वहां नहीं जाएंगे। एक एग्जाम्पल ले रहे हैं। फिर हम क्या बोलते हैं, हम चलो मुड़ते हैं, ऐसा करते हैं, कि छत्तीसगढ़ चलते हैं, तो वो चलते हैं ये छत्तीसगढ़, है ना, नीचे की ओर चलते हैं, नीचे छत्तीसगढ़। लेकिन वो देखिए मध्य प्रदेश में जाते हैं, बोलते हैं यार मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ लगभग सेम है, तो मध्य प्रदेश क्या जाना, छत्तीसगढ़ देख लिया मतलब मध्य प्रदेश देख लिया, चलो अब कहीं और चलते हैं। वो क्या करते हैं, अभी वो एक स्टेट बीच में पड़ता है, बोलते हैं इसको जंप करते हैं तेलंगाना। बोलते हैं यार पसंद नहीं आ रहा तेलंगाना, और ये हमने कोस्ट में तो पहले ही कर चुके हैं, तो अब कोस्ट वाला हिस्सा ये ईस्ट कोस्ट जो है इसको छोड़ देते हैं, हम वेस्ट की तरफ चलते हैं। ये यहाँ से जंप लगाते हैं, कहाँ पे, ये स्टेट के अंदर, ये फटाक से जंप लगाया चौथे नंबर पर कर्नाटका के ऊपर। ये कर्नाटका में रहे थोड़े टाइम, फिर कर्नाटका से कहाँ चले, महाराष्ट्र की ओर चले, फिर ऊपर की ओर बढ़ना शुरू हो गए, मान ही रहे, बोलते चलो यार फिर से ऊपर चलते हैं, मजा नहीं आ रहा, नीचे बहुत घूम लिया। फिर वो महाराष्ट्र के चलते हैं पांचवा, फिर ये गुजरात में चलते हैं छठवां, है ना। फिर ये जब हो जाता है गुजरात, बोलते हैं यार थक गए हम लोग, चलो वापस चलते हैं। वापस कहाँ चलते हैं, जहां से हमने शुरू किया था, कहाँ से, उड़ीसा से। बोलते हैं यार उड़ीसा तो हम घूमा है, लेकिन उसके बाजू में एक स्टेट है वेस्ट बंगाल, चलो वहां चलते हैं, वो भी तो कोस्टल एरिया। तो यहाँ से जंप करते हैं, डायरेक्ट जंप करते हैं कहाँ पे, यहाँ पे वेस्ट बंगाल के अंदर। I hope चीजें क्लियर हो गई। एक माइंड मैप बनाइए, ऐसे याद कीजिए, उड़ीसा, फिर क्या हो गया सेकंड नंबर पे अपना, ये देखिए सेकंड नंबर पे क्या हो गया, ये झारखंड हो गया, और छत्तीसगढ़, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात, फिर वेस्ट बंगाल, खत्म, है ना। इस तरीके से चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, हर दिन हम छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, हालांकि ये न्यूज़ में भी था, बट फिर भी मैं आपसे चीज़ें, मैं कोशिश करूंगा ऐसी चीज़ें डालने की कि हर एक दिन स्टैटिक का एक ऐसा कॉन्सेप्ट डिस्कस करें जनरली लोगों के लिए डिफिकल्ट होता है, वो है लिक्विड एडजस्टमेंट फैसिलिटी, LAF। आप लोगों ने इकोनॉमी के अंदर इसको शायद पढ़ा होगा, है ना, I hope कि आप लोगों ने इसको पढ़ा होगा, जिन लोगों ने नहीं पढ़ा उनके लिए है। Liquidity into the banking system, recently RBI ने क्या किया है, इंजेक्ट किया है, डाला है कितना, 72,860.7 करोड़ रुपीस लिक्विडिटी। लिक्विडिटी मतलब पैसा, है ना, लिक्विड फॉर्म में। लिक्विड फॉर्म में कैसा पैसा होता है, या तो सोने के फॉर्म में होता है या तो कैश के फॉर्म में होता है, जनरली कैश ही लिक्विड लिक्विड कहते हैं, है ना। Liquidity into the banking system में डाला है अक्टूबर 2022 के अंदर अंदर। ये अप्रैल 2019 से सबसे ज्यादा लिक्विडिटी। अब ये आरबीआई ने कैसे डाल दिया यार, ये समझ में नहीं आ रहा सर, ऐसे कैसे आरबीआई उठाता और बैंकों को ऐसे उठा के पैसे दे दिए? नहीं, नहीं, ऐसे नहीं दिए। कैसे दिए अभी देखेंगे। लिक्विडिटी क्या होता है पहले देखिए। Liquidity in the banking system refers to the readily available cash in the bank needs to meet the short term business and financial needs. तो कुछ समय के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए अगर पैसा चाहिए तो वो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के तहत दिया जाता है, लिक्विडिटी के तहत ये पैसा दिया जाता है। जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा कि मैं आपको बताऊं, सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो आपने सुना होगा, एसएलआर स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी सुना होगा, है ना, और आपने सुना होगा बैंक रेट वगैरह, आपने रेपो रेट सुना होगा, repo rate, reverse repo rate ये सुना होगा। तो रेपो रेट के अंदर क्या होता है, रेपो रेट समझा देता हूं आपको। रेपो रेट के अंदर आरबीआई क्या करता है, बैंकों से पैसा, पैसा देता है। आरबीआई बैंक को पैसा दे दिया रेपो रेट में। ये बैंक हो गया, बैंक के पास पैसा नहीं है, बैंक बोलता है आरबीआई से, आरबीआई हमारे बड़े साहब हैं, बड़े साहब सर सर आप चिंटू भैया यहाँ पे हैं। अब चिंटू भैया को क्या हुआ, चिंटू भैया को बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, चिंटू भैया का बैंक चल ही नहीं रहा था। तो चिंटू भैया आते हैं आरबीआई के पास और वहाँ पे बोलते हैं सर आप हमें थोड़ा सा लोन लेन दे देंगे, कुछ टाइम के लिए चाहिए हमें, रात भर के लिए चाहिए या दो चार रात के लिए चाहिए ऐसा। तो बोले चलो यार ले लो यार, तुम अपने दोस्त हो, चलो ले लो, इतना इतना परसेंट लगेगा। तो वो क्या होता है, रेपो होता है। फिर बैंक बोलता है इनके पास बहुत ज्यादा पैसा आ गया, लोगों ने बहुत ज्यादा पैसा इनके पास जमा कर दिया। तो बैंक बोलता है, बड़े साहब जी रहते हैं, साहब बोलते हैं अरे ओ चिंटू बेटा तुम्हारे पास बहुत पैसा आ गया है, तुम क्या करो सारा पैसा हमको लाओ, वापस लाओ, सारा पैसा चाहिए, सारा का सारा पैसा, मतलब सारा नहीं <laughs> सारा पैसा नहीं लेते, कुछ पैसा ही बोलते हैं दो हमें। तो वो जिस रेट में लेते हैं उससे क्या कहते हैं, रिवर्स रेपो रेट। याद रखिए क्या कहते हैं, रिवर्स रेपो रेट। क्लियर हो पॉइंट? ओके, आई होप कुछ चीजें क्लियर हो रही होंगी, है ना, ऐसा नहीं है कि चीजें आपसे बन नहीं रही होंगी, चीजें क्लियर होंगी ही। तो लिक्विडिटी चाहिए आपको, लिक्विडिटी मतलब पैसा चाहिए, है ना। ऐसा याद रखेंगे आपको कि लिक्विड पानी बह जाता है, लिक्विड बह जाता है, है ना, लिक्विड कोई भी चीज, और पैसा हाथ पर रहे तो टिकता नहीं है, वो भी बह जाता है, है ना। आपको पता ही होगा, जेब में पैसा रखो कि सटाक से उड़ जाता है, पता नहीं चलता कब उड़ गया। ये इंट्रोड्यूस कब किया गया था? ये इंट्रोड्यूस किया गया था नरसिम्हा कमेटी की रिकमेंडेशन में on the banking sector, banking reform 1998 के तहत, है ना। तो एल एल एफ के टू, दो कंपोनेंट हैं, एक तो रेपो रीपर्चेस एग्रीमेंट पूरा नाम है इसका, और एक रिवर्स रेपो, है ना, रिवर्स रिपर्चेस एग्रीमेंट आपको पता ही होगा, है ना। तो ये आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, चलिए चलिए हमने ये सारी चीजें देख ली। अब ये रेपो और रिवर्स रेपो क्यों, ऐसा क्यों पैसे चाहिए होता है? तो आरबीआई क्या करता है, आरबीआई ने किया है, तो आरबीआई करता है, अ, मार्केट से पैसा लेने के लिए और पैसा देने के लिए। मतलब अगर यहाँ पे हम समझते हैं और डिटेल में थोड़ा सा, ये मार्केट है, मार्केट मतलब यहाँ पे बैंक है, है ना, चिंटू जी का बैंक है, यहाँ पे पिंटू जी का बैंक है, या पिंटू जी का बिजनेसमैन है, है ना, यहाँ पे बहुत सारे बैंक है, हाउस होल्ड्स हैं, पूरा मार्केट चल रहा है। ये हमारा आरबीआई बैठा हुआ है, बड़े साहब आरबीआई। अब आरबीआई क्या करता है, आरबीआई देखता है कि मार्केट में पैसा बहुत ज्यादा आ गया, मतलब लोगों के पास बहुत पैसा है, बैंक में बहुत ज्यादा पैसा है, और उसकी वजह से क्या हो रहा है, जैसे सामान तो उतना ही रहेगा, सामान थोड़ी ना एकदम से बढ़ जाएगा। कोई भी चीज एक्स सपोज कोई भी चीज मिल रही थी, वो सामान जो है पहले मिल रहा था दस रुपए का, है ना। अब उस दस रुपए का सामान का, क्योंकि लोगों के पास पैसा है तो लोग पैसा अंधाधुंध खर्च करते हैं फिर, है ना, लिक्विडिटी है, रुकता तो है नहीं, पानी की तरह बहाते हैं लोग पैसा। तो वो क्या हो गया, वो दस रुपए की चीज बारह रुपए की हो गई या पंद्रह रुपए की हो गई, तो क्या होगी, महँगाई बढ़ गई, मतलब इन्फ्लेशन बढ़ गया। क्या बढ़ गया, इन्फ्लेशन।
इन्फ्लेशन का मतलब समझ लीजिए एक तरीके से क्या होता है, महँगाई, है ना, कितना इन्फ्लेशन हुआ है उसका भी टारगेट है, कितना है, क्या है, कितना रखना है, वो आरबीआई को मेंटेन करके रखना है, वो आगे हम देखेंगे, है ना, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो आरबीआई क्या करता है, एक पर्टिकुलर इन्फ्लेशन रेट मेंटेन करके रखता है, ना ज्यादा होने देता है उससे, ना उससे बहुत ज्यादा कम होने देता है, है ना। एक रेंज है, है ना, चार से छह परसेंट तक की रेंज है कि इतना इन्फ्लेशन होना चाहिए, चलेगा। छह से ज्यादा होता है तो दिक्कत होगी, चार से कम होगा तो दिक्कत होगी, है ना। क्लियर? चलिए फिर आरबीआई, तो आरबीआई क्या करता है, जब पैसा ज्यादा आ जाता है तो इंजेक्ट कर लेता है, है ना, पैसा यहाँ से क्या कर देता है, ले लेता है। बोलता है बेटा ऐसा करो, आप पैसा लाओ, सारे बैंकों से पैसा ले लेगा। जब बैंकों से पैसा ले लेगा तो आप लोन नहीं ले पाओगे, लोन नहीं ले पाओगे तो मार्केट के अंदर पैसा कम जाएगा, जब कम जाएगा तो ये जो महँगाई बढ़ रही थी अपने आप ये दस में आ जाएगी, है ना। तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए किस चीज का यूज किया जाता है, L A F, liquid adjustment facility का यूज किया जाता है, रेपो रिवर्स रेपो का यूज किया जाता है। क्लियर हो रही है ना बातें? I hope चीजें क्लियर हो रही होंगी, अगर नहीं है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर अगर महँगाई बहुत कम हो गई, अरे सर महँगाई कम हो गई तो क्या प्रॉब्लम है? सर प्रॉब्लम है महँगाई कम होने में भी डिप्रिसिएशन का प्रॉब्लम है। देखिए अगर कोई भी चीज की वैल्यू कम होती है, आप सोचिए ना, अगर आपने आज मोबाइल खरीदा पाँच दस हजार का, है ना, और पता चला कि अगले दिन आपका दोस्त चिंटू जाता है और वही मोबाइल आठ हजार में ले आता है, कितना बुरा लगेगा आपको, अरे यार एक दिन और रुक लेता। तो फिर आप क्या करोगे, आप ऐसे हर चीज में रुकोगे कि यार अभी नहीं, महँगाई जब घटेगा तब खरीदूँगा, जब घटेगा तब खरीदूँगा, तो सबके बिजनेस क्या हो जाएँगे, ठप पड़ जाएँगे। मतलब एक तरीके से पूरी इकोनॉमी क्या हो जाएगी, ठप पड़ जाएगी, चलेगी ही नहीं। इसलिए प्रॉपर मेंटेनेंस की जरूरत है, एक बैलेंस की जरूरत है। जिस तरीके से हमें लाइफ में बैलेंस की जरूरत है, हर चीज को बैलेंस करके चलना है, उसी तरीके से ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी हमें बैलेंस की आवश्यकता है। क्लियर पॉइंट? चलिए तो फिर क्या करता है आरबीआई, पैसा यहाँ पे दे देता है। तो I hope ये चीजें आपको क्लियर हो रही होंगी, है ना। तो मैंने ये सारी चीजें आपको बता दी, है ना, कि सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए प्राइस की स्टेबिलिटी इंपॉर्टेंट है, है ना। नेसेसरली ये सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए इन्फ्लेशन टारगेट हमने बता दिया चार से दो percent, four plus minus two percent होता है, मतलब फोर प्लस टू सिक्स परसेंट और माइनस टू अगर करेंगे तो दो परसेंट, तो इतना जा सकता है, इससे कम या ज्यादा नहीं जा सकता है। यूपीएससी पीवाईक्यू देख लेते हैं एक फटाक से। यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के अंदर एक क्वेश्चन आया था, RBI decide to adopt expansionary monetary policy. अब देखिए एक्सपेंशन करना है आरबीआई को, क्या करना है, एक्सपेंशन करना है। एक्सपेंशन करना है मतलब पैसा बाहर निकालना है, है ना, पैसा को बाहर निकालना है। अब which of the following would it could do, ये क्या करेगा बता, दो हज़ार बीस का यूपीएससी क्वेश्चन है। पॉज कीजिए, आंसर देने की कोशिश कीजिए, अगर आप दे पाते हैं I hope तब मैं समझ जाऊँगा कि आपको कोई चीजें क्लियर हो रही हैं, है ना। Cut optimization of statutory liquidity ratio, S L R क्या होता है कमेंट सेक्शन में बताइए, सी आर आर क्या होता है कमेंट सेक्शन में बताइए। जितनी चीजें लिखी हुई है आपको बताना है। एस एल आर, सी आर आर, देखिए यहाँ पे S C R R, S L R, S D F, M S F, C R R, ये सब आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है, ये क्या क्या होता है, इन सब की डेफिनेशन बतानी है। ओके, Cut optimize, cut and optimize, optimize the statutory liquidity ratio, SLR को कट कर सकता है। अगर गवर्नमेंट को मतलब आरबीआई को पैसा ज्यादा देना है तो वो ये कोशिश करेगा, रिवर्स चलते हैं, क्या कोशिश करेगा, कोशिश करेगा ना कि बैंकों के पास ज्यादा पैसा हो जिससे आप ज्यादा लोन ले पाए। अब अगर वो ज्यादा से ज्यादा पैसा अगर बैंक एसएलआर में रख देगा, एसएलआर होता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, मतलब इस पैसे को रखना होता है, है ना, अ, अपने पास ही रखना होता है, पर लिक्विडिटी के, अ, बॉन्ड के या लिक्विडिटी के टर्म में कुछ पैसा जमा के रखना होता है। अगर वो एसएलआर की वैल्यू ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा पैसा रखना होगा अपने पास कैश के फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में, है ना, लेकिन अगर वो नहीं रख पाता है तो प्रॉब्लम जाएगी। अगर इसकी वैल्यू को कम कर देते हैं मतलब वो ज़्यादा से ज़्यादा लोन दे सकता है। तो ये तो पॉइंट सही मुझे लग रहा है ना कि हाँ एक्सपेंशन कर रहा है तो ये कर सकता है, है ना। Increase marginal standing facility rate, क्या एमएसएफ रेट को बढ़ा देगा, मतलब रेपो रेट को बढ़ा देगा। रेपो रेट को बढ़ा देगा तो क्या होगा, लोग लोन लेंगे, ज्यादा लेंगे या कम लेंगे, बताओ। अगर रेट बढ़ जाएगा तो आप लोन लेंगे या नहीं लेंगे, आप नहीं लेंगे ना, है ना, ये चीज याद रखना है। Now cut the bank rate and repo rate, bank rate को और रेपो रेट को कम कर दे, है ना, ये याद रखना है। बैंक रेट को और रेपो रेट को क्या कर दे, कम कर दे। हाँ हाँ सर, बैंक रेट, अगर बैंक के रेट कम हो जाएँगे, कम, अ, अ, कम रेट हो जाए, बैंक रेट मतलब एक तरीके से होता है जिस रेट में बैंक को पैसा मिलता है, है ना, तो बैंक रेट कम हो जाएगा तो क्या होगा, बैंक ज्यादा से ज्यादा पैसा देगा, है ना, बैंक को कम रेट में मिलेगा तो बैंक भी कम रेट में देगा, तो, अ, अ, मार्केट के अंदर क्या होगा, मार्केट के अंदर पैसा ही पैसा होगा, जो बोलते हैं ना अक्षय कुमार ने होता पैसा ही पैसा होगा, तो पैसा पैसा होगा, है ना, तो ये आपको याद रखना है। Okay, cut the bank rate and repo rate, ये चीजें कर सकता है। अब ये चीजें देखिए, क्वेश्चन यहाँ पे, यहाँ पे फिर से बिल्कुल आपको झटका लग जाएगा। आप क्या सोचेंगे, हाँ ये कर सकता है, ये कर सकता है, चलो 1 और 3 मार देते हैं, करेक्ट आंसर। वहीं पे, वहीं पे तो मार खा गए सर जी आप, ये नहीं करना है, ध्यान से पढ़ना है। यहाँ पे बोला RBI decide to adopt expansionary monetary policy, which of the following would it not do. Not पढ़ना है, क्या नहीं करेगा वो। हमने पढ़ा ये करेगा, ये करेगा, लेकिन इंक्रीज मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी नहीं करेगा, तो only two is the correct answer. देखिए 360 ऐसे ही झटका लगेगा आपको, है ना, 360 डिग्री झटका लगेगा और आप बोलेंगे अरे सर सिली मिस्टेक हो गई सर, है ना, तो फिर सर बोलेंगे बेटा हमने समझाया था यहाँ पे, आपने लेक्चर नहीं देखा है ध्यान से, इसीलिए ये प्रॉब्लम हुई। अगर आप देखते, है ना, अभी अपन जब प्रीलिम्स आएगा ना तो ये सारी चीज डिस्कस करेंगे, एक एक क्वेश्चन कैसे। चलिए एक मेंस का क्वेश्चन आज आपको लिखना है, है ना, एक ग्रुप में और बना दूँगा जिसकी लिंक मैं नीचे दे दूँगा, उसमें आप क्वेश्चन आंसर लिख के भेज सकते हैं, एवैल्यूएट भी हो जाएँगे, है ना, हम उसको देखेंगे। Do you agree with the view that the steady GDP growth and low inflation have left the Indian economy in a good shape? Give reason to support your argument. ये मेंस 2019 का क्वेश्चन है, ये आपको लिखना है, क्वेश्चन को करना है। ओके, आई होप चीजें क्लियर हो रही होंगी आपको। और मैंने कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और चीज़ों को आपको समझाऊं। आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तब तक के लिए thank you, thank you very much for the discussion. Channel like, lecture को लाइक करिए, कमेंट करिए और दोस्तों में शेयर करिए, बिल्कुल फैला दीजिए फटाफट इसको, है ना। तो चलिए समाप्त करते हैं आज का लेक्चर।